दोस्तों, Chhatrapati Shivaji Maharaj के दो पुत्र हुए। बड़े छत्रपति संभाजी जिनका जन्म 14 मई सोलह ईस्वी को तथा छोटे पुत्र Chhatrapati Rajaram जिनका जन्म 14 फरवरी 1670 ईस्वी को हुआ। राज तिलक के नाम पर ब्राह्मणों ने जो अपमान तथा धन की ठगी शिवाजी से की थी, उसे उनके पुत्र संभाजी बखूबी समझ गए थे। छल कपट में माहिर मनुवादियों ने इस बात को समझते ही एक सुंदर ब्राह्मण कन्या द्वारा अपने रूप जाल में छत्रपति संभाजी को फंसा लिया और उसी युवती के माध्यम से उन पर ऐसा जादू चलवाया कि संभाजी अपने ही पिता से विद्रोह कर बैठे। तेरह अप्रैल 1680 को Chhatrapati Shivaji Maharaj का देहावसान हो गया। उसके बाद छत्रपति संभाजी ने राजगद्दी संभाली। 11 मार्च सोलह को मुगल सम्राट ने संभाजी की हत्या करवा डाली और उनके बेटे साहू जी तथा उनकी मां को कैद कर लिया। तब छत्रपति शिवाजी के छोटे पुत्र Chhatrapati Rajaram ने राजकाज संभाला, किंतु मात्र 30 वर्ष की छोटी उम्र में ही उनकी मृत्यु 2 मार्च 1700 ईस्वी को हो गई। उनकी मृत्यु के बाद उनकी पत्नी ताराबाई के नेतृत्व में मराठों को दोबारा एक बार अपनी खोई हुई शक्ति को अर्जित करने का अवसर मिला। वो महान वीरांगना और कुशल प्रशासिका थी। सन 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु हो गई। उसके बाद उनके बेटे आजम खान ने साहू जी को रिहा कर दिया। लगातार सत्रह वर्ष कैद में रहने से राज संचालन का कोई अनुभव साहू जी के पास न था। फिर भी ब्राह्मणों के सहयोग से 12 जनवरी 1708 को साहू ने स्वयं को सतारा की गद्दी का मालिक घोषित कर दिया। ब्राह्मण वर्ग अपनी ठगी और वर्चस्व के लिए किसी शक्तिशाली शासक को नहीं चाहता था। महारानी जी साहू जी को मुगलों तथा मनुवादियों का दलाल मानती थी। रातों रात अपने कुछ विश्वसनीय सैनिकों के साथ वे पलायन करके पन्हाल पहुंची और उन्होंने ही कोल्हापुर राज की नींव डाली। Chhatrapati Rajaram की दूसरी पत्नी राजाबाई ने अपने पुत्र संभाजी द्वितीय को उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। साहू जी और संभाजी द्वितीय के मध्य काफी संघर्ष चला और बाद में परस्पर समझौता हो गया, जिसके परिणाम स्वरूप साहू जी को सतारा और संभाजी द्वितीय को कोल्हापुर की गद्दी मिली। संभाजी द्वितीय और साहू जी दोनों ही निसंतान मर गए। मूल वंशावली शिवाजी की यहीं से खत्म हो गई। सतारा की गद्दी पर संभाजी द्वितीय की विधवा रानी ने भोसले वंश के ही एक बालक को गोद लेकर सन 1760 में गद्दी पर बैठाया। यह बालक शिवाजी द्वितीय के नाम से जाना गया। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अलविदा दोस्तों।